Hello friends, welcome again to this YouTube channel. और आज का वीडियो है अनबॉक्सिंग का। आज अनबॉक्सिंग मैं करने वाला हूँ अभी एक न्यूली लॉन्च्ड नॉइस के वायरलेस हेडफोन्स थे, ब्लूटूथ हेडफोन्स थे, तो मैंने उनको ऑर्डर किया था अमेज़न के थ्रू। आज ये प्रोडक्ट मुझे डिलीवर हुआ है, तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ एंड then मैं उसका एक रिव्यू करूँगा कि क्या फीचर्स हैं इसमें, क्या इसका प्राइस है। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक और देखते हैं कि आखिर इस पैकेट में क्या है, उसकी अनबॉक्सिंग करके देखते हैं किस टाइप के हेडफोन्स हैं और इसके पूरे डिटेल्ड रिव्यू को जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें सो that video upload होते साथ ही हर टाइप की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं इसको। बॉक्स के ऊपर जो मेंशन है वो है शॉट NEO 2, इसका नाम, full touch control, 20 hours total play time दे रहा है, हाइपर सिंक दे रहा है that easily वो सिंक हो सकते हैं दोनों के दोनों आपके जो हेडफोन्स हैं। Then gaming mode है इसमें, बिल्कुल आप कह सकते हैं लेटेंसी बहुत लो है। यहाँ पर ये बोलता है इसका जो कलर है, then इसके अंदर नेट कंटेंट क्या है, तो ब्लूटूथ हेडफोन बोल रहा है, ये चार्जिंग केस बोल रहा है, चार्जिंग केबल बोल रहा है, एक्स्ट्रा ईयर टिप्स बोल रहा है और एक यूज़र मैनुअल। तो देखते हैं कि आखिर ये है क्या। और अगर प्राइस की बात करें तो प्राइस यहाँ पर दिया हुआ है फाइव ट्रिपल नाइन, बट मुझे ये कितने प्राइस पे मिला है ये मैं वीडियो के एंड तक एंड में बताऊंगा, तो इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो करते हैं इस बॉक्स को ओपन और देखते हैं कि आखिर इसमें है क्या। सो फाइनली कर दिया मैंने इस बॉक्स को ओपन। सबसे पहले जो इसमें निकला है ये पेपर वर्क है, जिसमें कि वारंटी के लिए रजिस्ट्रेशन के इंफॉर्मेशन दी गई है। Then अगर हम बात करें ईयरफोन्स की, तो ईयरफोन्स इस प्यारे से ब्लैक से केस के अंदर रखे हुए हैं। अगेन बॉक्स के अंदर जो देखने को मिलता है बहुत सारा पेपर वर्क है रिलेटेड विद इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग कि आखिर इसमें जो बैटरी कैपेसिटी है वो क्या है, या इसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं जो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ बॉक्स में वो। साथ ही साथ इसमें निकलते हैं कुछ आपके जो एयर प्लग हैं, यानी कि जो आपके ईयरफोन्स हैं उनमें जो साइड केसिंग होती है वो आपको अलग से दी गई है।
देन अगेन ये पेपर वर्क है और साथ में मिलती है आपको चार्जिंग केबल, जिसके थ्रू आप इस केस में लगी हुई बैटरीज को चार्ज कर सकते हैं। एंड जब आप वापस यूज़ करके अपने ईयर प्लग्स को इसके अंदर डालेंगे तो अगेन वो दोबारा रिचार्ज हो जाएंगे फॉर नेक्स्ट यूज़। तो ये है चार्जिंग केबल। ये USB C port based cable नहीं है, सिंपल सी जो आपकी माइक्रो यूएसबी होती है वही वाला ये आपको चार्जिंग पॉइंट मिलता है इसमें। अगेन अब इसको ओपन करते हैं, देखते हैं आखिर ईयरफोन्स कैसे हैं। तो ये है आपके ईयरफोन्स एंड जैसे ही आप इसे केस को ओपन करते हैं वैसे ही इसकी जो लाइट्स होती हैं वो ब्लिंक करती हैं, जो कि ये सिग्निफाई करती हैं कि हाँ ये जो है वो चार्ज हैं या ऑन हो गए हैं। ये जो मैंने अभी रिमूव किया है इसमें से, ये इसकी प्रोटेक्शन के लिए लेयर्स लगी हैं ताकि बैटरी जो है वो ड्रेन ना हो। सो फाइनली फर्स्ट यूज़ में जब आप इसको हटाएंगे तो उसके बाद जब भी आप इसे केस में रखेंगे तो वो ऑटोमेटिकली चार्ज होना शुरू हो जाएगा। तो ये दिया है चार्जिंग का पॉइंट, जिसके थ्रू आप इसे चार्ज कर सकते हैं किसी भी नॉर्मल चार्जर से, जो कि आपका फ़ोन का चार्जर भी इवन हो सकता है।
सो अगर हम बात करें इसके ब्लूटूथ वर्जन की तो ये 5.0 वर्जन पे बेस्ड है। साथ ही साथ इसमें मिलता है आपको 20 आवर्स का प्ले टाइम, यानी कि 20 आवर्स तक आपको इसमें फुल जो है बैकअप मिलेगा। एंड गेमिंग मोड भी है इसमें, अगर आप गेम्स खेलते हैं तो फिर ये काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स उसमें देता है, अच्छी साउंड क्वालिटी आपको मिलेगी। आप क्योंकि बिल्ट इन माइक है ऑब्वियसली, तो जो क्लैरिटी है वॉइस में वो भी काफ़ी अच्छी है। लेकिन अगर मैं ओवरऑल साउंड क्वालिटी की बात करूँ, यानी इन केस जब आप इसमें गाने सुनते हैं तो वो सो सो काइंड, यानी ठीक ठाक है, बहुत अच्छी भी नहीं कहेंगे और बहुत ख़राब भी नहीं कहेंगे। अब बात करते हैं इसके प्राइस की। इसके बॉक्स के ऊपर जो प्राइस मेंशन है उसमें है 5999 प्रिंट हुआ, बट अमेज़ोन का जो लॉन्चिंग सेल थी इसकी उसमें मुझे ये मिला था 1999 रुपीज़ का। सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बिकॉज़ चैनल पे काफ़ी सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम अपलोड करते रहते हैं। सो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thanks for watching the video.